ओम सिरीगनेशायनम दोस्तू एश्प्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत हैं दोस्तू आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 26 जून बुद्वार की रासी फल के बारे में की हा दिन करक राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण ज इनको और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगस रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेनी वीडियो पहुंश सकें चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज विध्यार्तियों को इंटर्व्यू वे केरियर स सम्मंदित परिक्षाओं में सफलता मिलने की पूरी संभावना हैं इसलिए अपनी पढ़ाई के परती एकाग रुचित रहें आपकी संतुलित दिन्चरिया की वज़े से अधिक्तर काम आज समय पर पूरे होते जाएंगे 37 दोस्तो किसी धार्मिक प्रवर्ति के विक्ति से आज आपकी मुलाकात आपकी विचारधारा में शकार अत्मक परिवर्तन लएगी तथा जीवन से जुड़े प्रते कारे को करने का बहतरी नजरिया आज आपको प्राप्त होगा आर्थिक इस्तिती भी आज आपकी काफी अच्छी रहेगी रिष्टेदारों के साथ मनोरंजन संबंदित प्रोग्राम बनेंगे और संबंदों में नजदी की आएंगी पिछले कुछ समय से जिन कारों के प्रती आप मेहनत कर रहे थे आज उसके सुब परिणाम उमीद से ज़्यादा आपको प्राप्त होंगे धार में कारों के प्रती आज आपका रुजहान बढ़ेगा पिछले कुछ समय से जिन कामों में रुकावट आ रही थी वे आज बहुती सहज और आसान तरीके से हल हो जाएंगे वस्त्र आबूशन जैसी खरीदारी में भी आज समय व्यतित होगा समय आपके पक्ष में हैं इसका सम्मान करें किसी सुब समाचार के मिलने से घर परिवार में आज खुसी का माहौल रहेगा आपकी मेहनत वे परिश्रम से कोई महत्पपूर्ण कर रहे आज संपन होगा आपकी योगता और छमता पर परिवार के सदस से गर्व महसूस करेंगे किसी विश्वेशनिये व्यक् आज सम्पन होगा दोस्तों आज का दिन आपके लिए बहुती अच्छा दिन सिद्ध होगा दोस्तों आज आज आपको नहीं नहीं सफलता हैं पना समय व्यर्थ ना करें अपनी शाररिक उर्जा को बना कर रखें आला स्वे मनोरंजन में समय वैतीत करने की वज़े से बनते कामों में रुकावट आ सकती है अपने महत्वपूर्ण दस्तावेज समाल कर रखें कोई इनका गलत इस्तमाल भी कर सकता है और इसकी वज़े से आपके स्वाबिमान को भी ठेस पहुँच सकती है संतान की गत्य विदियो पर पैनी नजर रखें बच्चों की समस्याओं को सांती पूरवक सुलजाएं उन्हें डाटने वै गुस्सा करने से उनके अंदर हिंता की भावना उपज सकती है कालपनिक बातों पर अधिक ध्यान ना देकर यथार्थ पर विश्वास करें परन्तु ध्यान रहे कि किसी भी कार्रे को करने से पहले उसके अच्छे बुरे पहलों पर आप विचार अती अवश्या करें क्योंकि कुछ गलत होने की भी संभावना लग रही है साती सात आज अधिक तर समय घर से बाहर व्यतीत करना पड़ सकता है परन्तु सफलता प्राप्त करने के लिए मर्यादाओं का ध्यान रखना आपके लिए आवश्यक है कोई भी अनुचित कार रहें और आपका क्रोध पूर्ण वैवार आपकी योजनाओं को डग मगा सकता है साफधान रहें दोस्तों दूसरों के सुजावों पर गंभीरता से विचार करें तता फिजूर खर्ची से बचें अचानक ही किसी प्रकार के महत्वपूर्ण खर्चे सामने आ सकते हैं साथिसाथ किसी निकट संबंदी से भी मतबेद होने की आज पूरी संभवना है साफधान रहें दोस्तों बात कर लेते हैं जबकि लवलाइफ के शिरेने वाली है दोस्तों विवाहित जीवन आज शुक में रहेगा प्रेम संबंदों में आज काफी मजबूती आएगी प्रेम संबंदों के लिए आज का दिन बहुती आपके अनुकूल है परिवारिक गति विदियो में आपका शयोग और समर्पन वातावरण को और भी अधिक खुसनुमा बनाएगा तथा आप से संबंदों में और अधिक नजदी कियाएंगी पती-पतिनी के संबंदों में मधूरता रहेगी किसी भी महत्वपूर्ण कार्रे में अपने जीवन साती की आपसला हवस्च चले आज का दिन आपके प्रेम संबंदों को मजबूत बनाने के लिए एक बहुती अच्छा दिन शाबित होने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो आज ग्रह इस्तितियां आपके पक्ष में हैं कुछ अच्छे कार्रे आपके सफल होंगे तथा तरक्की के उचित अवसर आपको प्राप्त होंगे नोकरी पेशा व्यक्ति अपने कार्रे को बहुत अधिक ध्यान पूर्वक करें कोई गल्ती होने की भी आज संभाव ना है दोस्तो देनिक आय में व्रत्ति होगी आयात नियात सम्मंदित कार्रों में अधिक ध्यान केंदरित करें कोई बड़ा अनुबंद मिलने की आज संभावना है नोकरी पेशा व्यक्तियों को अपना टारगेट पूरा करने से तरक्की मिल सकती है आज कुछ नए अनुबंद मिलने की संभावना है कोई भी डील फाइनल करते समय समझदारी और सूजबूज से काम ले लाब के मार्ग प्रस्तत होने के आज योग बन रहे हैं अथे समय का आप भरपूर सद्यूपयोग करें दोस्तों वैवसाई गतिविदियां आज सुचारू रूप से चलती रहेंगी परन्तु नोकरी पेशा वाले व्यक्तियों को अपने कारों के पिरती थोड़ा साबधान रहने की वियाव सकता है अन्यता अधिकारी वर्ग की नाराजगी का भी आपको शिकार होना पड़ सकता है वैवसाई के विचार संबंदित रूप रेका पर किसी भी कारे को आज इस्तगित करें आर्थिक सादनों में आज व्रद्धी होगी परन्तु किसी भी प्रकार के अनुचित कारे को करने से आपको बचना होगा दोस्तो प्रॉपर्टी से सम्मध्य तकारों में पेपर वर्क पर आप अधिक ध्यान दें जरासी साबधानी आपको किसी बहुत बड़ी मुसीबत से बचा सकती है नोकरी पेशा व्यक्तियों से बौस्वे अधिकारी वर्ग आज प्रसन रहेंगे प्रमोशन मिलने के भी आज योग बन रहे हैं दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तो आज गिरने से या वाहन आदी से चोट लगने की संभावना बन सकती है इसलिए आज आज आप अत्यादिक साफधानी बरतें वैसे आज आज आपका स्वास्त बहुत यच्छा साथ जाए अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजना योग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश उपाय क्या हैं दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को केसर या सिंदूर चड़ाएं और साथ ही साथ अपनी मनों काम नए मांगें या दोस्तों ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कश्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके समस्त कारने बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान श्री गनेश जी कासिरबाद आपको प्राप्त हो सच्छे दिल से कमेंट स्बोक्स में जै श्री गनेश अवस्चे लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद